हाय एवरीवन, यहाँ पर आज की रीडिंग है गाइज कि आपके पार्टनर, आपके दोस्त, आपके स्पाउस, आपके जो प्रेमी हैं आपको क्या मैसेज देना चाह रहे हैं। यहाँ पर ए से लेकर एल तक का जिसका फर्स्ट नेम लेटर होगा वो देख सकता है, और जिसका एम से लेकर जेड तक फर्स्ट नेम लेटर है वो देख सकते हैं कि आपके पार्टनर आपको क्या मैसेज देना चाहते हैं, क्या कहना चाहते हैं। जिन्होंने ए से एल तक का फर्स्ट नेम लेटर चुना, देखते हैं आपके पार्टनर आपको क्या मैसेज दे रहे हैं। आपके पार्टनर का क्या मैसेज आ रहा है, आपको क्या मैसेज दे रहे हैं guys. The star, the empress, the cups, wheel of fortune. आपका किस्मत बदलने वाला है गाइस। फर्स्ट ऑप्शन, आपका किस्मत बहुत पॉजिटिव रूप में निकल रहा है। बहुत ही फर्स्ट ऑप्शन ए से लेकर एल तक जिसका फर्स्ट नेम लेटर है उसके लाइफ में प्यार आ रहा है गाइस। सबसे पहला खुशी ये है कि आपके लव लाइफ जो है बहुत ही स्ट्रांग होने वाली है, आपकी किस्मत बदलने वाली है, आपके लव वन से आपका किस्मत खुलेगा। आपके लाइफ में जो भी लाइफ पार्टनर आएगा, दोस्त आएगा, मित्र आएगा, स्पाउस आएगा, उससे आपका लाइफ जो है एक आप हाई लेवल का आपका कैरियर होगा, आपका लव लाइफ बहुत ही उच्च कोटि का हो जाएगा। यानी आपके आते ही आपका भाग्य चमकेगा, चाहे मेल हो या चाहे वो फीमेल हो, आपके आने से आपकी लाइफ बहुत उछाल करेगी, यानी बहुत पॉजिटिव रूप में आपका फॉर्चून बदलेगा, आपका किस्मत बदलेगा, आपकी हर एक चीज़ें बदलेंगी जब आपके लाइफ पार्टनर आपके लाइफ में आएंगे। यहाँ पर ये कार्डों के द्वारा मैसेज दिया गया है गाइस, यानी आपके जो लव वन होंगे, जो आपके पार्टनर होंगे, आ, उनका मैसेज है, मेल या फीमेल दोनों के लिए है कि जब तुम मेरे लाइफ में आओगे तो मेरा किस्मत ही बदल जाएगा, मेरा किस्मत एक राजा की तरह हो जाएगा, एक रानी की तरह हो जाएगा और मेरी लाइफ मैं एक स्टार की तरह जीऊँगा, एक बहुत बड़े यूनिक रहन सहन, यानी बहुत ही मेरा जीवन स्तर जो रहेगा, लिविंग ऑफ स्टैंडर्ड जो हमारा रहेगा बहुत ही ऊंचा हो जाएगा। यानी इम्प्रेस का मतलब है राजा, राजा का जीवन जो रहता है वो क्या रहता है, एकदम हाई लेवल का होता है। तो आपके पार्टनर के आने से बोल रहे हैं कि आपके आने से या तो मेरा लाइफ जो है बहुत ढेर सारा पॉजिटिव चीज़ें लेकर आएगा और मैं एक स्टार बनकर जीऊँगा। मेरा लाइफ ऑफ़ स्टैंडर्ड जो है वो बहुत बहुत हाई हो जाएगा, बहुत ही ऊँचा हो जाएगा। और ये भी मैसेज दे रहे हैं कि उनकी सही बातों को तुम मानोगे या मानोगी तो बहुत अच्छा रहेगा हम दोनों की लाइफ के लिए। यहाँ पर हम दोनों एक दूसरे को अपने लिए, अपने प्यार के लिए बदलेंगे, तभी हम लोग की लाइफ जो है अच्छी रहेगी और बहुत ज़्यादा सक्सेस रहेगी। हम लोग की लव लाइफ जो है, क्योंकि यहाँ पे कप का एनर्जी आया है तो ऑलरेडी आप दोनों के बीच में ढेर सारा प्यार है। यहाँ एम्परर आया है तो यहाँ पे सोलमेट कनेक्शन को दिखाता है गाइज, आपके प्यार का, आपके प्यार की मजबूती का, आपके रिश्ते का, आपके रिलेशनशिप को बहुत स्ट्रांग बनाकर रखेंगे आपके पार्टनर। ये आपको मैसेज देना चाह रहे हैं। यहाँ पे आपके पार्टनर बोले हम दोनों एक दूसरे को अच्छी तरह समझेंगे तभी प्यार की गाड़ी आगे बढ़ेगी। हम दोनों जब मिलेंगे तो अपनी आर्थिक स्थिति को और भी अधिक बनाने की कोशिश करेंगे। यहाँ के यहाँ पे एम्परर की एनर्जी आई है गाइज और यहाँ पे स्टार की एनर्जी आई है। तो जो मेल आएँगे या फीमेल आपके लाइफ में जो भी आएँगे आपकी किस्मत बदल कर रख देंगे, फॉर्चून बदल कर रख देंगे और आप दोनों एक स्टार की तरह आपकी आर्थिक स्थिति हो जाएगी। यानी आपका जीवन जो है बहुत ही लग्जरियस जीवन जिएंगे, बहुत ही अच्छा आपका लिविंग ऑफ स्टैंडर्ड बहुत बहुत हाई हो जाने वाला है। यहाँ पर ये भी आपके लिए बोल रहे हैं कि हम दोनों अपने पूरे फैमिली को साथ लेकर चलेंगे। ये मैसेज देना चाहते हैं, हम लोग अकेले अकेले नहीं चलेंगे, बल्कि अपने पूरे फैमिली को लेकर अपनी किस्मत को चमकाएँगे, अपनी किस्मत को लेकर आगे बढ़ेंगे यहाँ पर। और यहाँ पर एक दूसरे के साथ ढेर सारा टाइम स्पेंड करेंगे, अपनी लव लाइफ को लेकर बहुत बहुत ज़्यादा सचेत रहेंगे, एक दूसरे के प्रति ध्यान देंगे, एक दूसरे में रुचि लेंगे, एक दूसरे को समझने की कोशिश करेंगे। तभी हम दोनों को अपने लव लाइफ में, अपने किस्मत में सफलता मिलेगी, सक्सेस मिलेगा। कार्ड बहुत ही पॉजिटिव आए हैं गाइज आपके पार्टनर का, चाहे मेल हो चाहे फीमेल हो, दोनों की एनर्जी जो है बहुत ही पॉजिटिव है। आप दोनों एक दूसरे के लिए ही बने हो, क्योंकि यहाँ पे कप की एनर्जी आई, एनर्जी आई और यहाँ पे एम्परर्स की आई है, तो यानी मतलब आपका कुल मिलाकर आपके पार्टनर आपको बहुत ढेर सारा स्नेह करने वाले हैं, प्यार करने वाले हैं और आपको आ, मिलेंगे या मिलेंगी तो आप दोनों की किस्मत चमक जाएगी। यही रीडिंग थी गाइज। हाय एवरीवन, जिनका फर्स्ट नेम लेटर जो है एम से लेकर जेड तक है, देखते हैं आपके लिए क्या निकल कर आ रहा है कि आपके पार्टनर आपको क्या मैसेज देना चाह रहे हैं।
Nine of swords, nine of cups, two of cups, page of cups, oh my god, five of cups. देखिए गाइस, यहाँ पे सिर्फ प्यार की बातें हो रही हैं, प्यार के मैसेज की बातें हो रही हैं और कार्ड भी जितने आप देख रहे हैं, nine of cups, two of cups, page of cups, four of cups, मैंने आपके सामने ही सफल किया है। सेकंड ऑप्शन, यानी आपके लाइफ में ढेर सारा आपको प्यार मिलेगा और आपके पार्टनर का साथ भी मिलेगा गाइज यहाँ पे, क्योंकि यहाँ पे स्पिरिचुअल एनिमल्स हैं और यहाँ पर देख रहे हैं किस तरह से एक लड़का और लड़की कितने प्यार से एक दूसरे के साथ सर मिलाकर अपनी भावनाओं को एक दूसरे के प्रति व्यक्त कर रहे हैं। ठीक उसी प्रकार आपके पार्टनर एक अपनी भावनाओं को एक दूसरे के प्रति एक्सप्रेस कर रहे हैं कि मैं तुमसे कितना प्यार करता हूँ, मैं तुमसे कितना प्यार करती हूँ, ये चीज़ बताया जा रहा है। यानी सेकंड ऑप्शन आपके लिए बहुत बड़ा मैसेज है कि मैं तुमसे बहुत ज़्यादा प्यार करता हूँ, बहुत ज़्यादा प्यार करती हूँ और हमारे प्यार को कोई नहीं तोड़ सकता है, हमारे प्यार को कोई अलग नहीं कर सकता है। पेज ऑफ कप्स आया है तो आपके लाइफ में शुभता आ रही है, लव लाइफ को लेकर आपके पार्टनर की तरफ से आपके लाइफ में शुभता आ रही है, अच्छाई आ रही है, पॉजिटिव चीज़ें आ रही हैं। यानी आप कहीं ना कहीं एक दूसरे से बहुत ही फीलिंग वाइज बहुत ज़्यादा स्ट्रांग रूप से जुड़े हुए हैं, आप दोनों को कोई अलग नहीं कर सकता है। यहाँ पर देखिए गाइज फोर ऑफ कप्स है, तो यानी आप आ, आपको समझ में नहीं आ रहा, आपके पार्टनर कह रहे हैं कि मैं तुमसे बहुत प्यार करता हूँ, लेकिन जो फीमेल पर्सन है उनको समझ में नहीं आ रहा है, वो आप पे थोड़ा डाउट कर रही हैं कि मैं प्यार करूं कि नहीं, आपके प्यार को एक्सेप्ट करूं कि नहीं करूं, आपके प्यार को मैं चाहूं कि नहीं चाहूं, या आपके प्यार को मैं इकरार दूं कि नहीं दूं। देखिए यहाँ पे गॉड की तरफ से आपको गिफ्ट मिल रहा है, लेकिन आप उसको ग्रेप नहीं कर रहे हैं, उसको पकड़ने आप उदास बैठे हैं। यहाँ पे फीमेल पर्सन है, तो यानी यहाँ फीमेल एनर्जी निकल कर आई है। आपको मेल पर्सन जो है बहुत बहुत ज़्यादा प्यार कर रहे हैं, मैसेज दे रहे हैं कि मैं तुमसे प्यार करता हूँ, तुम्हारा साथ कभी नहीं छोड़ूंगा, लेकिन आपको हेजिटेशन हो रहा है इस प्यार को स्वीकार करने में, इस प्यार को पकड़ने में, इस प्यार को इकरार करने में आपको थोड़ा सा चिंता हो रहा है, टेंशन हो रहा है, तनाव आ रहा है। और मैं इस प्यार का इजहार करूं कि नहीं करूं, या इसको मानूं कि नहीं मानूं, ये सब स्थिति आपके जीवन में चल रही है गाइस कि मैं अपने पार्टनर की बात मानूं कि नहीं मानूं। लेकिन यहाँ पर गाइडेंस आया नाइन ऑफ कप के द्वारा गाइस, आप अपने प्यार को ज़रूर से ज़रूर ज़रूर से ज़रूर स्वीकार करिए, ज़रूर से ज़रूर मानिए, क्योंकि ये आपके जो है सोलमेट कनेक्शन है, ट्विन फ्लेम कनेक्शन है, और आप जब इनका साथ आप लेंगी, इनके प्यार को समझेंगी तो आपके लाइफ में खुशियाँ ही खुशियाँ आएँगी। चिंता नहीं रहेगा, दिखावापन नहीं रहेगा, दुख नहीं रहेगा, रातों को नींद नहीं हराम होगी आपकी, बल्कि आपके लाइफ में सुख, समृद्धि और प्यार ही प्यार रहेगा गाइस। यही मैसेज देना चाहते हैं। और प्यार में जो सफलता मिलनी चाहिए वो भी आपको मिलेगी गाइज। यहाँ पर चाहे मेल देख रहे हैं चाहे फीमेल है, अपने भावनाओं को छुपाए नहीं। यहाँ पे इस कार्ड से ये भी बताया जा रहा है कि आप अपने भावनाओं को अपने पार्टनर से छुपाए नहीं, दबाए नहीं, बल्कि उसको एक्सप्रेस करें, उसको बताएं कि मैं तुमसे अभी तुमको मैं पसंद करती हूँ या नहीं करती हूँ, ये सब, या फिर मैं तुमसे बहुत आपके समीप हूँ, ये सब आप अपने पार्टनर से शेयर कर सकती हैं, एक्सप्रेस कर सकती हैं, तभी जाके आपका जो प्यार है और भी अधिक निखर कर आएगा। यहाँ पे ट्विन फ्लेम कनेक्शन भी हंड्रेड एंड टेन परसेंट दिखाई दे रहा है, सोलमेट कनेक्शन दिखाई दे रहा है। तो इसमें कुछ थोड़ी बहुत परेशानियां आती हैं गाइज, तो कार्डों के द्वारा ये बोला जा रहा है कि आप दोनों एक दूसरे के लिए बने हैं, लेकिन यहाँ पे फीमेल पर्सन जो है वो थोड़ा सा आप समझ नहीं पा रही हैं इस प्यार को, तो सही वस्तु को सही समझिए, उस पर सही निर्णय लेंगी, तब आपकी लाइफ जो है बहुत ज़्यादा पॉजिटिव हो जाएगी, बहुत ज़्यादा आपको न्यू अपॉर्चुनिटी मिलेगी, न्यू बिगनिंग मिलेगी आपके लव लाइफ में, आपके पार्टनर से आपकी लाइफ ही बदल के रह जाए। आपके जीवन में जो भी चिंताएं हैं, दुख है, परेशानियां हैं, वो दूर होकर आपको ज़रूर से ज़रूर आपको आपके लव लाइफ में सफलता मिले। क्योंकि यहाँ पे टू ऑफ कप्स का कार्ड आ गया, तो आपके पार्टनर आपसे तहे दिल से प्यार करते हैं, तो उनकी बातों को, उनके बातों को, उनके प्यार को आप इम्पोर्टेंस दीजिए, महत्व देंगी, तो आपका लाइफ जो है एकदम अच्छा हो जाए। आप मन में कहीं ना कहीं सोच रही हैं कि मेरा जो मेल पार्टनर है कहीं धोखा ना दे दे, कहीं हम हमको चीट ना करे, लेकिन यहाँ पे ऐसी कोई बातें नहीं नजर आ रही हैं गाइस। आप दोनों सही रास्ते पर चल रहे हैं और सही रास्ते पे चल के ही गॉड के द्वारा, ईश्वर के द्वारा, एंजल के द्वारा आपको सही प्यार मिलेगा, सही इंसान मिलेगा या मिलेगी, और सही रास्ता आपके लव लाइफ को मिलेगा। यही आपके पार्टनर का मैसेज है गाइस। अगर आपको अच्छा लगता है तो लाइक और सब्सक्राइब जरूर करें। Thank you everyone.